भारत में आने वाली सभी नौकरियों की जानकारी और उनकी तैयारी आपको इस चैनल के माध्यम से कराई जाएगी। इसके लिए आप government naukri चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको जानकारी मिले सबसे पहले।
Hello friends, welcome to all. तो फ्रेंड्स आज है 1 अगस्त, तो आज हम 1 अगस्त की current affairs पढ़ेंगे। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि ये current affairs आपके सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो वो आप हमारे telegram channel से ले सकते हैं। हमारे telegram channel का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप अपने टेलीग्राम एप्लीकेशन पर एट द रेट government naukri लिख कर सर्च करेंगे तब भी हमारा चैनल आ जाएगा और वहां से आप इसके पीडीएफ ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कल मैंने आप कुछ टेस्ट दिए थे, तो चलिए देख लेते हैं पहले कि वो क्वेश्चन क्या थे जो आपको टेस्ट के लिए दिए गए थे। जिसमें से सबसे पहला आपका क्वेश्चन था, राष्ट्रीय वायरल हेपेटाइटिस कंट्रोल प्रोग्राम का उद्देश्य इसको किस साल तक खत्म करना है, जिसका राइट आंसर था 2030 तक, और काफी स्टूडेंट्स ने इसका आंसर सही भी दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन था जो आपको टेस्ट के लिए दिया गया था, वो था कि विश्व भर में कब अंतरराष्ट्रीय बाघ दिवस मनाया गया है, जिसका राइट आंसर था 29 जुलाई। 29 जुलाई को पूरे विश्व में अंतरराष्ट्रीय बाघ दिवस मनाया गया है और इसका आंसर सभी ने सही दिया था। तो आज का भी वीडियो पूरा देखिएगा, क्योंकि आज भी आपको लास्ट में कुछ क्वेश्चन दिए जाएंगे जो कि आपके टेस्ट के लिए होंगे और जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। देखिए ये वही क्वेश्चन आपको टेस्ट के लिए दिए जाते हैं जो आपको पिछले current affairs में पढ़ा दिए गए हैं, और इसका आंसर जरूर दीजिए ताकि आपके जो हमने पीछे पढ़ा रखा है उसके रिवीजन भी होती रहे साथ में ही। तो चलिए स्टार्ट करते हैं 1 अगस्त के current affairs. देखिए आज का सबसे पहला current affair है, किस बैंक की सीईओ रेणु सेठी ने इस्तीफा दे दिया है। तो देखिए पेटीएम पेमेंट बैंक की सीईओ रेणु सेठी ने 28 जुलाई को इस्तीफा दे दिया है। देखिए अब रेणु सेठी रिटेल बिजनेस के सीओओ का काम संभालेंगी, जिसका पूरा नाम होता है चीफ ऑपरेशन ऑफिसर। अब इन्होंने सीईओ की पोस्ट से इस्तीफा देकर सीओओ के काम संभालने की जिम्मेदारी ली है। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट बातें पेटीएम के बारे में जान लेते हैं। देखिए पेटीएम के जो फाउंडर हैं उनका नाम है विजय शेखर शर्मा और इसकी जो स्थापना है वो 2010 में हुई थी और 28 जुलाई से पहले जो इसकी सीईओ थी वो रेणु सेठी थी, जिन्होंने 28 जुलाई को सीईओ की पोस्ट से इस्तीफा दे दिया है। तो इतनी इंपॉर्टेंट बातें आपको याद रखनी थी पेमेंट बैंक के बारे में और उनकी सीईओ के बारे में। बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है। देखिए ये थी रेणु सेठी, पेटीएम बैंक की सीईओ, जिन्होंने अब इस्तीफा दे दिया है।
तो चलिए देखते हैं आज का अगला current अफेयर। आज का अगला current अफेयर है, किसने अपनी दसवीं सालगिरह मनाई है? तो दिल्ली बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने अपनी दसवीं सालगिरह मनाई है और इन्होंने अपनी दसवीं सालगिरह 29 जुलाई को मनाई है और इस मौके पर एक नेशनल कॉन्फ्रेंस भी की गई थी। और देखिए, इस कॉन्फ्रेंस में हमारे एजुकेशन मिनिस्टर मनीष सिसोदिया भी पहुंचे थे और इस आयोग के जो मेंबर हैं अनुराग कुंडू, उन्होंने पिछले 10 साल का रिपोर्ट कार्ड भी पेश किया है। अगला current अफेयर है आज का, कौन सा देश दुनिया का सबसे बड़ा दूध उत्पादक देश है? तो वो हमारा भारत है, जो पूरे दुनिया का सबसे ज्यादा दूध उत्पादन करता है। देखिए, पहले जो हमारा भारत था वो दूध उत्पादन के क्षेत्र में दूसरे नंबर पर था, पर हाल ही में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार हमारा भारत दूध उत्पादन के क्षेत्र में पहले नंबर पर आ गया है और इसने अमेरिका को पीछे छोड़ दिया है, जो कि इससे पहले पहले नंबर पर सबसे अधिक दूध उत्पादन करता था अमेरिका, पर अब हमारा भारत बन गया है सबसे अधिक दूध उत्पादन वाला देश। और आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं कि भारत के अंदर जो सबसे अधिक दूध उत्पादन वाला राज्य है वो उत्तर प्रदेश है। आज का अगला current अफेयर है, मेघालय मिल्क मिशन के लिए कितनी राशि घोषित की गई है? देखिए, मेघालय मिल्क मिशन के लिए 215 करोड़ रुपए की राशि घोषित की गई है और इस मिशन को शिलोंग में लॉन्च किया गया है और इस राशि को केंद्रीय कृषि और परिवार कल्याण मंत्रालय ने स्वीकृति दी है। देखिए, ये जो राशि घोषित की गई है 215 करोड़ रुपए की, ये राशि डेयरी फार्म और जो दुधारू पशु हैं वो खरीदने के लिए उपयोग की जाएगी। अब यहाँ पर मेघालय का नाम आ ही गया है तो हम मेघालय के बारे में कुछ जान लेते हैं। तो देखिए, यहाँ पर है मेघालय, बांग्लादेश के ऊपर। देखिए, इसके बाद हम देखेंगे कि मेघालय की राजधानी क्या है और वहाँ की जो चीफ मिनिस्टर और गवर्नर क्या है, क्योंकि ये भी आपके एग्जाम्स में अक्सर पूछ लिया जाता है। तो चलिए देखते हैं। जैसे कि मैंने आपको बता ही दिया कि मेघालय की जो कैपिटल है वो शिलोंग है और प्रेजेंट में जो मेघालय के चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम है कॉनराड संगमा और प्रेजेंट में जो मेघालय के गवर्नर हैं उनका नाम है गंगा प्रसाद। मेघालय में राज्यसभा के सदस्यों की संख्या एक है और लोकसभा के सदस्यों की संख्या दो है। तो चलिए देखते हैं आज का अगला current अफेयर क्या है। लखनऊ में किसने साठ हजार करोड़ रुपए की परियोजना की शुरुआत की है? तो देखिए, लखनऊ में साठ हजार रुपए की इक्यासी परियोजनाओं की शुरुआत हमारे जो पीएम हैं नरेंद्र मोदी, उन्होंने की है और इस परियोजना की शुरुआत 29 जुलाई 2018 को इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में की गई। जैसे कि आप लोग जानते ही हैं कि यूपी की जो कैपिटल है वो लखनऊ है और प्रेजेंट में जो यूपी के सीएम है योगी आदित्यनाथ हैं वो।
और प्रेजेंट में जो यूपी के गवर्नर हैं राम नाईक हैं। और यूपी में लोकसभा के सदस्यों की संख्या 80 है और राज्यसभा के सदस्यों की संख्या 31 है। तो इतनी बातें आपको याद रखनी थी यूपी के बारे में, जो कि आपके जीके के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगर आपसे एग्जाम्स में पूछ लिया जाए कि सबसे ज्यादा लोकसभा और राज्यसभा की सीटें कहाँ पर हैं, तो वो भी यूपी में ही हैं। आज का अगला current अफेयर है, प्रथम भारत नेपाल थिंक टैंक शिखर सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ? तो देखिए, प्रथम भारत नेपाल थिंक टैंक शिखर सम्मेलन काठमांडू में शुरू हुआ है। नेपाल की जो कैपिटल है काठमांडू, वहां पर शुरू हुआ है। और इस सम्मेलन का जो मुख्य उद्देश्य है वो दोनों देशों के बीच में आपसी संबंधों को बढ़ाना है। और ये शिखर सम्मेलन 31 अगस्त 2018 को शुरू किया गया है, यानी कि ये शिखर सम्मेलन कल ही शुरू किया गया है। और इस शिखर सम्मेलन का जो उद्घाटन है वो नेपाल के जो पूर्व प्रधानमंत्री थे पुष्पा कमाल ध्यान, उन्होंने किया है। और पुष्पा कमाल ध्यान प्रचंड कम्युनिस्ट पार्टी के सह अध्यक्ष भी हैं। देखिए यहाँ पर नेपाल है और नेपाल के यहाँ पर करीब काठमांडू है। ये जहाँ पर ये रेड कलर का शो हो रहा है यहाँ पर है काठमांडू। इसके बाद कुछ बातें हम काठमांडू के बारे में देखेंगे जो आपके एग्जाम्स में अक्सर पूछ ली जाती हैं। तो चलिए देखते हैं। तो जैसे कि आप लोग जान ही गए हैं कि नेपाल की जो कैपिटल है वो काठमांडू है। और नेपाल के प्रेजेंट में जो प्रधानमंत्री हैं उनका नाम है खड़गा प्रसाद शर्मा ओली। और प्रेजेंट में जो नेपाल के प्रेसिडेंट हैं उनका नाम है विद्या देवी भंडारी। और नेपाल की जो करेंसी है वो नेपाली रुपया है। तो इतनी इंपॉर्टेंट बातें आपको याद रखनी थी नेपाल के बारे में। और ये तो आपको पता ही लग गया होगा कि जो नेपाल की कैपिटल है वो काठमांडू है। आज का अगला current अफेयर है, अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने हाल ही में अपनी स्थापना के कितने वर्ष पूरे होने पर लोगो जारी किया है? तो देखिए, अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा के 60 वर्ष पूरे हो गए हैं और इस खुशी पर उन्होंने एक नवा लोगो जारी किया है। उनका जो नवा लोगो है ये इस तरीके का है। 60 वर्ष हो-, पूरे होने की खुशी में उन्होंने नवा लोगो जारी किया है जो कि इस तरीके का है। और एक इंपॉर्टेंट बात आपको ये याद रखनी है कि नासा का पूरा नाम क्या होता है। नासा की फुल फॉर्म होती है national aeronautics and space administration. और नासा का जो हेडक्वार्टर है वो अमेरिका के अंदर वॉशिंगटन में है। अमेरिका की जो कैपिटल है वॉशिंगटन, वहां पर है इसका हेडक्वार्टर। और नासा की स्थापना 29 जुलाई 1958 में हुई थी और इसके जो संस्थापक हैं वो वेट डी आइजनहोवर हैं। आज का अगला current अफेयर है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मोबाइल वितरण योजना के तहत मोबाइल तिहार लॉन्च किया है?
तो देखिए, छत्तीसगढ़ के जो मुख्यमंत्री हैं रमन सिंह, उन्होंने मोबाइल वितरण योजना के तहत मोबाइल तिहार लॉन्च किया है। और अब आपके माइंड में आ रहा होगा कि ये मोबाइल तिहार क्या होता है। तो मोबाइल तिहार एक स्मार्टफोन वितरण योजना है जिसके तहत 45 लाख महिलाओं को और 5 लाख बच्चों को स्मार्टफोन दिए जाएंगे। और इस योजना के तहत 556 मोबाइल टावरों की स्थापना भी की जाएगी। और इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट बातें हम छत्तीसगढ़ के बारे में जान लेते हैं, जैसे कि छत्तीसगढ़ की जो कैपिटल है वो रायपुर है और प्रेजेंट में छत्तीसगढ़ के जो चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम है रमन सिंह, ये तो आपको पता ही लग गया। और प्रेजेंट में जो छत्तीसगढ़ के गवर्नर हैं उनका नाम है बलराम दास टंडन। छत्तीसगढ़ की राज्यसभा की सीटें हैं वो 5 हैं और लोकसभा के सदस्यों की संख्या 11 है। तो इतनी इंपॉर्टेंट बातें आपको याद रखनी थी छत्तीसगढ़ के बारे में, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये आपकी जीके के लिए, मैं बार बार बता रही हूँ आपको। अगला current अफेयर है, रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा किस मॉडल को लागू करने संबंधी मंजूरी दी गई है? तो हमारी रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा सामरिक भागीदारी मॉडल लागू करने की मंजूरी दी गई है। देखिए, इस मॉडल के तहत ये होगा कि भारत के अंदर आधुनिक जो हथियार हैं वो निजी तौर पर बनाए जाएंगे, जिसके लिए हमें किसी के ऊपर डिपेंड करने की जरूरत नहीं है और जिससे सेना को समय पर हथियारों की पूर्ति करवाई जाएगी। और इस मॉडल के तहत सरकार की मेक इन इंडिया जो पहल उन्होंने शुरू की है वो भी मजबूत हो जाएगी। अगला current अफेयर है, हाल ही में किस प्रसिद्ध लेखक का निधन हो गया है? तो देखिए, उनका नाम था रामपदा चौधरी, जो कि बंगाली लेखक थे। उनकी हाल ही में मृत्यु हो गई है और इनकी जो उम्र है वो पंचानवे वर्ष हो गई थी। और देखिए, इन्हें 1988 में इनकी एक रचना थी बारी बदले जाए, और इसके लिए इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार भी दिया गया था। और इसके अलावा इन्हें रविंद्र पुरस्कार, आनंद पुरस्कार और रविंद्र टैगोर मेमोरियल अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। और इनकी जो आखिरी पुस्तक है वो 2015 में प्रकाशित हुई थी, जिसका नाम था हरानो खट्टा। अगला current अफेयर है, उच्चतर शिक्षा में प्रवेश परीक्षाएं आयोजित करने के लिए किस एजेंसी का गठन किया गया है? तो देखिए, उच्चतर शिक्षा में प्रवेश परीक्षाएं आयोजित करने के लिए राष्ट्रीय टेस्टिंग एजेंसी का गठन किया गया है। और इस एजेंसी की स्थापना से जो विभिन्न परीक्षाओं में विद्यार्थी भाग लेते हैं उन्हें बहुत ही लाभ होगा। देखिए, इस एजेंसी के गठन के बाद ये होगा कि सीबीएसई और All India Council for Technical Education यानी कि एआईसीटीई को प्रवेश परीक्षाएं नहीं आयोजित करनी पड़ेंगी। ये सब कार्य ये एजेंसी का हो जाएगा इसके बाद, राष्ट्रीय टेस्टिंग एजेंसी का। अगला current अफेयर है, नीरज चोपड़ा ने फिनलैंड में आयोजित के साबो गेम्स में कौन सा पदक जीता है? देखिए, साबो गेम्स भाला फेंकने की गेम होती है जिसमें नीरज चोपड़ा ने स्वर्ण पदक जीता है।
और ये गेम 29 जुलाई 2018 को फिनलैंड में आयोजित की गई थी। और इन्होंने इस गेम में चीनी ताइपे के चाओ तसुन चेंग को हराया है और इन्होंने 85.69 मीटर तक भाला फेंका है और स्वर्ण पदक को अपने नाम कर लिया है। आज का अगला current अफेयर है, किस देश से लिया गया कर्ज चुकाने के लिए पाकिस्तान को आईएमएफ बेल आउट पैकेज दिए जाने की बात की जा रही है? तो देखिए इसका आंसर है चीन। हाल ही में पाकिस्तान ने चीन से जो कर्ज लिया था उसे चुकाने के लिए इन्हें आईएमएफ बेल आउट पैकेज की सहायता लेनी पड़ रही है। अब देखिए यहाँ पर आईएमएफ का मतलब क्या होता है। आईएमएफ का पूरा नाम होता है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का ये काम होता है कि अगर किसी भी देश को आर्थिक सहायता चाहिए तो ये उन्हें आर्थिक सहायता प्रोवाइड करवाती हैं। और आईएमएफ का जो हेडक्वार्टर है वो अमेरिका के अंदर वाशिंगटन में है। अमेरिका की जो कैपिटल है वाशिंगटन, वहां पर है। और देखिए ऐसा कहा जा रहा है कि जो पाकिस्तान है वो आईएमएफ से 825 अरब रुपए का बेल आउट मांगेगा, जिससे वो चीन से जो उन्होंने कर्जा लिया है उसे चुका सकेंगे। और देखिए चीन के बारे में आपको क्या बातें याद रखनी है कि चीन की जो कैपिटल है वो बीजिंग है और चीन की जो करेंसी है वो रेनमिनबी है। और प्रेजेंट में जो चीन के प्रेसिडेंट हैं वो शी जिनपिंग हैं। इतनी इंपॉर्टेंट बातें आपको याद रखनी थी चीन के बारे में। और देखिए पाकिस्तान की जो कैपिटल है वो इस्लामाबाद है और प्रेजेंट में जो पाकिस्तान के प्रेसिडेंट हैं ममनून हुसैन हैं। तो इतनी बातें आपको याद रखनी थी पाकिस्तान और चीन के बारे में। अगला current अफेयर है, आईसीसी ने हाल ही में किस क्रिकेट बोर्ड को खिलाड़ियों और स्टाफ के लोगों के बकाये का भुगतान करने के लिए फंड जारी किया है? देखिए सबसे पहले तो मैं आपको आईसीसी की फुल फॉर्म बता देती हूँ। आईसीसी की फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। तो देखिए जिम्बाब्वे क्रिकेट बोर्ड ने आईसीसी से फंड लिया है ताकि वो अपने खिलाड़ियों और जो स्टाफ का जो बकाया है उसकी भुगतान कर सकें। अगला current अफेयर है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 28 जुलाई 2018 को किस शहर में आयोजित ट्रांसफॉर्मिंग अर्बन लैंडस्केप में हिस्सा लिया है? तो नरेंद्र मोदी ने लखनऊ में आयोजित ट्रांसफॉर्मिंग अर्बन लैंडस्केप में हिस्सा लिया है। देखिए जैसे कि आप लोग जानते हैं कि केंद्रीय सरकार द्वारा तीन परियोजनाएं शुरू की गई थी, जिसमें से पहली थी स्मार्ट सिटी और दूसरी थी अमृत योजना और तीसरी थी प्रधानमंत्री आवास योजना। इन तीनों आयोजनाओं के तीन वर्ष पूरे होने की खुशी में लखनऊ में एक आयोजन रखा गया था और उस आयोजन को नाम दिया गया था ट्रांसफॉर्मिंग अर्बन लैंडस्केप। और इस आयोजना का जो उद्घाटन है वो हमारे केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने किया है।
तो फ्रेंड्स ये थे एक अगस्त के current affairs. तो जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में कहा था कि लास्ट में आपके लिए दो क्वेश्चन टेस्ट के लिए दिए जाएंगे, जिसमें से आपका पहला क्वेश्चन है, हाल ही में रूस ओपन खिताब किसने जीता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है कि इन चारों ऑप्शन में से आपको बताना है कि हाल ही में किसने रूस ओपन खिताब जीता है। और दूसरा क्वेश्चन है आपके टेस्ट के लिए, विश्व हेपेटाइटिस दिवस कब मनाया जाता है? इन चारों ऑप्शन में से आपको बताना है कि विश्व हेपेटाइटिस दिवस कब मनाया जाता है। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और पीछे आपको current affairs में करवा भी दिया गया है ये। सो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगा तो Please Like कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमें कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको आने वाली सभी जॉब्स के अपडेट्स भी मिलते रहेंगे, साथ ही में आपको उनकी तैयारी भी करवाई जा रही है और आपको यहाँ पर डेली के Daily current affairs भी मिलते रहेंगे। तो हम आपसे मिलते हैं कल सेकेंड अगस्त को और current affairs के साथ। Thank you.